पिशोर कुश्वाह जी है MP से स्वागत है आपका आज़ी मेडम नमस्कार नमस्कार सर मेडम मेरा अपने आप बीपी हाई होता है क्या वजह है उसकी वे प्रूशिंग जानकार दें में जाता हूँ उम्र कितनी है आपकी मेरी 69 बार से है ठीक है हाँ देखें अब ये बीमारी हर उस शखस को होने लगी जो इसकी उम्र पचास से ज्यादा हो ब्लड पेशर हो शूगर हो टाइराइड हो ये इन में से एक बीमारी तो हर किसी को लेनी ही पड़ेगी अगर हम अपना ख्याल नहीं रखते तो इसके लिए आप बहुत आसान इलाज भी है अगर आप कर लें कि सौफ को पौडर बना के रख लीजें सौफ तो सभी जानते हैं पौडर बना के रख लीजें और खाने के बाद एक चमच सौफ खाईए और एक आता है नमक जैतून याद रखें यह असली लेना है नकली बेहसाब मिलता है नमक जैतून दो चुटकी नमक जैतून लीजे यह नमक ब्लेट पेशर को फाइदा करने वाला नमक कहलाता है और यह नमकीन भी नहीं होता है यह इसकी पहचान बता रहा हूँ आपको क्योंकि नकली बहुत जादा मिलता है नमक जैतून दो चुटकी एक गिलास पानी में डालिये और इस पानी से एक चमच सौफ का पॉडर खाली जे या एक चमच सौफ चबा के खाली जे दिन में दो बार ऐसा करें तो आपका ब्लेट पेशर आपका कॉलिस्टॉल आपके दिल की हालत आपके शरीर की हालत आपके पेट की हालत आपके लीवर की हालत आपके किड्नी की हालत अच्छी होना मुम्किन है जे